Blitzkrieg का क्या मतलब होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Blitzkrieg का मतलब होता है फौजी हमला या बम वर्षा या तूफानी हमला, यानी कि ये जो है एक जर्मन शब्द है और इसका English में मतलब होता है फ्लैश वॉर, यानी कि जो बहुत ही तेज़ी से और बहुत ही बिजली की गति से जो कोई युद्ध होता है या हमला होता है तो उसको Blitzkrieg कहा जाता है। यानी कि Blitzkrieg means lightning war in German और a flash war in German refers to a military tactic characterized by a swift and coordinated attack using overwhelming force and speed to quickly penetrate enemy defense। यानी कि किसी भी दुश्मन के क्षेत्र में जब हमला किया जाता है तो वो इतनी तेज़ी से और इतनी प्लानिंग के साथ किया जाता है कि जो सामने वाला होता है उसे संभलने का भी मौका नहीं मिलता और बिजली की गति से किए गए इस युद्ध में जीत के बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं। तो इस तरीके का जो हमला या युद्ध होता है उसको Blitzkrieg कहा जाता है। यह वीडियो शैक्षणिक उद्देश्य से बनाया गया है।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और English में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।